Please like share subscribe trending news express. अब अनुष्का की परी से टकराएगी दीपिका की पद्मावती। ऐसा लगता है कि Sanjay Leela Bhansali की मैग्नम ओपस फिल्म पद्मावती को किसी की नजर लग गई है। फिल्म में अलग अलग कारणों से देर होती जा रही है। भंसाली इस फिल्म को नवंबर 2017 में रिलीज करना चाहते थे, लेकिन अब ये लगभग तय हो चुका है कि ये फिल्म इस साल रिलीज नहीं हो पाएगी। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पद्मावती के लिए अब फरवरी 2018 की रिलीज डेट तलाशी जा रही है। 9 फरवरी 2018 को Anushka Sharma की परी रिलीज होगी और माना जा रहा है कि भंसाली इसी दिन पद्मावती को भी रिलीज कर सकते हैं। परी को छोड़ दिया जाए तो Sanjay Leela Bhansali की फिल्म को टक्कर देने के लिए कोई बड़ी फिल्म नहीं होगी। पद्मावती की शूटिंग सबसे पहले तब प्रभावित हुई थी जब जयपुर में कुछ लोगों ने फिल्म की शूटिंग का विरोध करते हुए Sanjay Leela Bhansali के साथ मारपीट तक कर दी थी। इसके बाद खबर आई कि कोल्हापुर में फिल्म के सेट में आग लगा दी गई। इसके बाद वेस्टर्न सिने एम्प्लॉज की हड़ताल की वजह से भी फिल्म की शूटिंग काफी दिनों तक बाधित रही। इस दौरान फिल्म के सितारे शाहिद और दीपिका छुट्टियां मनाने अपने अपने परिवारों के साथ विदेश चले गए। सूत्र बता रहे हैं कि अभी फिल्म के एक हिस्से की शूटिंग होना बाकी है और युद्ध के कई सीन भी फिल्माए जाने हैं। फिल्म में रणवीर सिंह अलाउद्दीन खिलजी के रोल में हैं और युवा अलाउद्दीन खिलजी की कहानी बताने वाले कुछ सीन भी अभी बाकी है। फिल्म का बजट 150 करोड़ रुपये है और इतनी बड़े बजट की फिल्म होने की वजह से भंसाली कोई चांस नहीं लेना चाहते, इसलिए अब ये लगभग तय माना जा रहा है कि दर्शकों को पद्मावती देखने के लिए 2018 का इंतजार करना ही होगा।